शुक्र ग्रह को धन-धान्य का दाता कहा जाता है। यदि शुक्र ग्रह किसी जातक की कुंडली में उच्च भाव में विराजमान हो तो उसे जीवन में धन दौलत संपत्ति आदि की कमी नहीं होती। वहीं जिन जातकों की कुंडली में शुक्र ग्रह नीच भाव में विराजमान हो तो उसके लिए ज्योतिष शास्त्र में बहुत से लाभकारी उपाय बताए गए हैं। इन सभी की जानकारी करने के लिए हमने हरिद्वार के प्रसिद्ध ज्योतिषी पंडित श्रीधर शास्त्री से बातचीत की। उन्होंने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
शुक्र ग्रह जिन जातकों की कुंडली में शुक्र ग्रह उच्च का है उनको किस प्रकार से लाभ होगा और हम उसके निमित्त क्या उपाय करें, इसको हम बतलाना चाहते हैं। जैसा कि हमारे ज्योतिष शास्त्र में भी लिखा है, हम यदि शुक्र ग्रह को प्रसन्न करना चाहते हैं तो शुक्र ग्रह के 16,000 बीज मंत्र जो ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः, ये बीज मंत्र होता है। इसको 16,000 मंत्रों का जाप कराने से या करने से इसकी शुक्र ग्रह की शांति होती है और शुक्र ग्रह हमें अच्छा फल प्रदान करते हैं। दशांश मंत्रों का हवन भी जरूरी है और इसमें आम की समिधा के अतिरिक्त गूलर की जो लकड़ी है उसको सम्मिलित करने से शुक्र ग्रह का विशेष लाभ मिलता है। शुक्र ग्रह को मनाने के लिए हमें शुक्र ग्रह से संबंधित जो भी उपाय हैं, कहने का मतलब 16,000 मंत्रों का जाप और एवं जितने भी शुक्र ग्रह की जो दान सामग्री है, श्वेत जो चीज़ें होती हैं, चावल, चांदी और दूध, दही और उड़द की जो सफ़ेद दाल होती है एवं श्वेत वस्त्र, सफ़ेद परिधान, ऐसे ये सभी श्वेत चीज़ों का दान करने से शुक्र ग्रह की शांति होती है और नीच राशि में होने पर भी शुक्र ग्रह विपरीत फल नहीं देते हैं। शुक्र ग्रह के ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः इस मंत्र की रोजाना लगभग 11 दिन तक एक माला करने से शुक्र ग्रह उचित फल प्रदान करते हैं।